हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपको बताना चाहता हूँ Spinal Cord के बारे में। Spinal Cord के एक्सटर्नल फीचर क्या हैं, इसके इंटरनल फीचर क्या हैं, Spinal Cord का फंक्शन क्या है। अगर हम बात करें Spinal Cord की, तो Spinal Cord में अगर हम इसके फोर सेक्शन में Spinal Cord डिवाइड होता है, cervical, thoracic and lumbar and sacral and coccyx. अगर हम सर्वाइकल की बात करें तो सर्वाइकल एट होते हैं, थोरेसिक ट्वेल्व होते हैं एंड लुम्बर फाइव होते हैं एंड फाइव सैक्रल होते हैं और वन कॉकिक्स होते हैं। अगर इसके बारे में हम डिटेल में बात करें तो Spinal Cord की एक स्ट्रक्चर क्या है, तो Spinal Cord समथिंग 45 सेंटीमीटर होता है एंड ये एक सिलेंड्रिकल पार्ट होता है। अगर बात करें तो ये पूरे वर्टिब्रल कैनाल का टू बाई थर्ड पार्ट होता है। अच्छा, असल में ये Spinal Cord का अगर हम बात करें कि Spinal Cord का बिगिंस कहाँ से होती है, तो ये फोरामेन मैग्नम से बिगिंस होता है और ये मेडुला ऑब्लंगाटा के द्वारा होते हुए L one and L two vertebral पे पहुंचता है, ठीक है। अगर हम बात करें इन फीटस में, तो फीटस में ये इसका जो लोअर बॉर्डर होता है वो एस टू वर्टिब्रे तक होता है, ठीक है। फंक्शन की बात करें तो Spinal Cord का जो फंक्शन है कि किसी भी इंफॉर्मेशन का transmission to and fro between the body and brain, brain से body and body to brain. और एंड दूसरा फंक्शन है इसका सिंपल रिफ्लेक्स, कि किसी execution of the simple reflex. अगर हम बात करें इसके एक्सटर्नल फीचर की, तो external feature Spinal Cord gives original thirty one pairs of the spinal nerve and thirty one pairs of the spinal nerve. अगर हम बात करें, अ, अ, इसकी स्ट्रक्चर की, तो एक, अ, C eight, C one two eight and thoracic one to twelve and after thoracic one to twelve this is a conus medullaris, conus medullaris, because is the it's the lower end tapers into a cone is called conus medullaris, ठीक है। कोनुस मेडुलारिस के L, L one two five and sacrum, sacrum, sacrum one two five and एक वो एक स्ट्रक्चर होती है कॉडा इक्विना। तो कॉडा इक्विना जो होती है वो सैक्रम लुम्बर के एंड में, सैक्रम के पहले cauda equina horse tail like structure होती है। अगर हम बात करें इसके एक्सटर्नल फीचर की, तो इसमें जो रिप्रेजेंट करता है fissura and sulci, attachment of the spinal nerve root की स्पाइनल नर्व रूट का अटैचमेंट कैसा होता है, और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है enlargement of the spinal cord. अगर हम बात करें सी वन, सी वन बट्टी, सी वन जो हमने अभी स्ट्रक्चर में आपको बताया था कि from C one to L one by vertebrae, चाहे उसके anterior and posterior nerve root जो है वो पास चाहे फ्रंट एंड बिहाइंड द, जो पास से फ्रंट हो या बिहाइंड, वो होती है लिगामेंटम डेंटिकुलेटम से।
Upper cervical nerve root passes horizontally cervical वाली, एंड जो थोरेसिक होती है वो ऑब्लिकली होती है, और लुम्बर एंड सेक्रल जो नर्व रूट होती है वो ऑलमोस्ट वर्टिकली होती है, कॉडा इक्विना बोलते हैं। मैंने आपको बताया था कि फॉर्मेशन होता है लुम्बर के बाद और सेक्रल से पहले कॉडा इक्विना का फॉर्मेशन होता है। ये least of lumbar except L one, okay. And all the spinal nerve exit out होती है वर्टिब्रल कैनाल से। जितनी भी स्पाइनल नर्व होती हैं वो वर्टिब्रल कैनाल से एग्जिट होती हैं, but through the except C one and C two and S five. अगर हम बात करें सी वन की, तो सी वन जो स्पाइनल नर्व है वो इमर्ज होती है posterior arc, posterior arc of the atlas vertebra से, एटलस वर्टिब्रा से। अगर हम बात करें सी टू की, तो सी टू इमर्ज होती है posterior arc of the atlas and axis, posterior arc of the atlas and axis vertebra, ठीक है। अगर हम बात करें all the spinal ganglia, spinal ganglia lies होते हैं इंटरवर्टिब्रल फोरामिना में, लेकिन except sacral and coccygeal, coccygeal, coccygeal one, क्योंकि coccygeal one and sacral five जो होती है इमर्ज होती है lower end of the sacral canal से, lower end of the sacral canal से। अगर, अगर हम बात करें स्पाइनल नर्व की, तो जो pair of the spinal nerve है उससे हम बोलते हैं स्पाइनल सेगमेंट। तो what is the spinal segment? Spinal segment बोलते हैं जब किसी भी pairs of the spinal nerve को is called the spinal segment, और ये सरफेस पर विजिबल नहीं होते। Spinal Cord पर तो थ-, Spinal Cord में 31 स्पाइनल सेगमेंट्स होते हैं एंड साइज डिपेंड क्या करता है, इस सेगमेंट का साइज जो डिपेंड करता है वो करता है अमाउंट ऑफ टिश्यू पे, जिसके द्वारा इनलार्जमेंट का भी फॉर्मेशन होता है। कोई Spinal Cord वेरिएशन करता है अपने साइज में, cervical to the, uh, cervical to to the coccyx. And spinal segment की बात करें तो हमने अभी बात की थी pairs of the spinal nerve is called the spinal segment. तो spinal segment cervical one to eight अगर देखें तो foramen magnum to six six vertebrae, thoracic जो होती है वो सिक्स सी सी सिक्स, क्योंकि सी सिक्स ही है तो C six to the T four vertebrae and T four से स्टार्ट होकर T four to nine, thoracic seven to twelve जो होती है वो होती है T thoracic four to thoracic nine vertebrae and lumbar and sacral जो होती है वो T ten to L one होती है। अगर हमने बात की थी इनलार्जमेंट की, तो दो इनलार्जमेंट होते हैं, cervical and lumbar enlargement. Cervical enlargement जो होते हैं वो C five to T one spinal segment के बीच में बनता है और इससे नर्व होती है जो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नर्व अराइजिंग होती है उसे बोलते हैं ब्रैकियल प्लेक्सिस। अगर हम बात करें लुम्बर, तो लुम्बर जो होता है एल टू यानी कि L two to S three spinal segment के बीच में होता है लुम्बर इनलार्जमेंट, और जो इसकी नर्व होती है वो अराइजिंग जो इससे नर्व होती है उसे बोलते हैं लुम्बर प्लेक्सिस। ये इसका lumbar plexus depend on the name of the lumbar enlargement. अगर हम बात करें इसके इंटरनल स्ट्रक्चर की, तो Spinal Cord के अगर, अ, इंटरनल स्ट्रक्चर की बात करें तो जो सेंट्रल मास होता है उससे ग्रे मैटर का बना होता है। मेड, ग्रे मैटर किसका, made of the nerve cells का। अगर इसके हम पेरिफेरल मास की बात क्या करें, एक हम आपको एक स्ट्रक्चर के बारे में भी बताते हैं। एक हमने स्ट्रक्चर लिया, अगर मैं आपको बात करूँ स्ट्रक्चर के बारे में, मैंने आपको अभी बताया इंटरनल स्ट्रक्चर जो सेंट्रल मास होता है वो ग्रे मैटर का बना होता है और पेरिफेरल मास जो होता है वो वाइट मैटर का बना होता है। तो ये वाइट मैटर और ये जो एक स्ट्रक्चर होती है इसको बोलते हैं dorsal median sulcus, dorsal median sulcus. This is a dorsal horn, dorsal horn, and this is a ventral horn, and this is a gray matter, because gray matter is the center mass of the gray matter, center mass of the part, gray matter. This is a, this is the central canal, this is a central canal, and this is the dorsal median sulcus, and this is a ventral median sulcus. अगर हम बात क्या करें लेवल की, तो लेवल में क्या हमने क्या किया कि सर्वाइकल, थोरेसिक और लुम्बर के हमने आपको स्ट्रक्चर के बारे में बताना चाहता हूँ कि इस स्ट्रक्चर में क्या होता है दोस्तों कि सर्वाइकल जो है और ये थोरेसिक, एक लुम्बर। सर्वाइकल में क्या है, इसके जो फीचर हैं स्पाइनल सेगमेंट के, ग्रे मैटर है, इसके पोस्टीरियर हॉर्न, इसके पोस्टीरियर हॉर्न है, इसके एंटीरियर हॉर्न है, इसकी लेटरल हॉर्न है, एंड इसका रेटिकुलर फॉर्मेशन क्या है। तो मैंने इस आपको टेबल के बारे में भी शॉर्ट में लिख, लिख दिया है, क्योंकि, क्योंकि सर्वाइकल में क्या होता है, जो ग्रे मैटर है वो इसमें लार्ज होता है, ग्रे मैटर ज़्यादा क्वांटिटी में होता है, थोरेसिक में स्मॉल क्वांटिटी में होता है। अगर हम इसके बात करें red, red, reticular formation, sorry रे, रेटिकुलर फॉर्मेशन में क्या होता है, रेड रेटिकुलर फॉर्मेशन में ये बेल्ट डेवलप होता है और इसमें पुअरली डेवलप होता है, बट इसमें लुम्बर में ये एब्सेंट होता है, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसमें जो ग्रे उसे कहते हैं एंटीरियर हॉर्न है, ये एंटी, ये पोस्टीरियर हॉर्न है और ये एंटीरियर हॉर्न है। अच्छा, आपको मैं एक बार में अब हम बात करते हैं इसके ग्रे मैटर की। ग्रे मैटर में कंजिस्ट होता है nerve cells, neuroglia and blood vessels. अगर हम बात करें grey matter types of the neurons, neurons के टाइप के होते हैं, तो एक मोटर न्यूरॉन्स होता है, एक सेंसरी न्यूरॉन्स होता है, एक इंटर न्यूरॉन्स होता है। अच्छा, मोटर न्यूरॉन्स जो होता है वो एंटीरियर एंड लेटरल हॉर्न्स में होता है। अभी आपको मैंने स्ट्रक्चर बताया था कि एंटीरियर हॉर्न का नीचे होता है, लेटरल हॉर्न साइड से होता है, पोस्टीरियर हॉर्न ऊपर होता है। तो एंटीरियर हॉर्न जो होता है, एंटीरियर हॉर्न टू टाइप के होते हैं, alpha neuron, alpha neuron and gamma neuron.
Gamma neuron. Alpha new neuron जो होता है वो लार्ज होता है और गामा न्यूरॉन जो होता है वो स्मॉल होता है एंड दोनों मल्टीपोलर होते हैं। बात करें हम एंटीरियर हॉर्न्स में, अगर हम बात करें लेटरल हॉर्न्स में, तो लेटरल हॉर्न्स में जो न्यूरॉन्स होते हैं वो प्री गैंग्लियोनिक ऑटोनोमिक न्यूरॉन्स होते हैं, ऑटोनोमिक न्यूरॉन्स होते हैं। सेंसरी न्यूरॉन की बात करें तो सेंसरी न्यू न्यूरॉन जो प्रेजेंट होता है वो केवल पोस्टीरियर हॉर्न में होता है और एक फॉर्मिंग जो करता है वो असेंडिंग ट्रैक्ट का। फॉर इंपॉर्टेंट है कि असेंडिंग ट्रैक्ट्स का फॉर्मेशन करता है। असेंडिंग ट्रैक्ट्स को हम इंटरसेगमेंटल ट्रैक्ट्स भी बोलते हैं। अगर हम बात करें इंटर न्यूरॉन की, तो इंटर न्यूरॉन क्या करता है, ये कनेक्ट करता है डिफरेंट टाइप के न्यूरॉन को। जैसे हम बोलते हैं association of the neuron. Association का मतलब होता है कि एक बहुत सारे डिफरेंट टाइप के न्यूरॉन है, एक जगह एक एसोसिएशन, एक संगठन बना रहे हैं, एक मतलब हिंदी में बोल सकते हैं आपको, तो एसोसिएशन न्यूरॉन। अगर हम बात करें सेल्स ग्रुप की, सेल ग्रुप की बात करें हम, एंड पहले हम बात करेंगे एंटी ग्रे कॉलम की, फिर हम बात करेंगे पोस्टीरियर ग्रे कॉलम की, तो फिर उसके बाद लेटरल। तो अगर एंटीरियर ग्रे कॉलम की बात करें तो डिवाइड होता है तीन ग्रुप में, lateral group and central group and middle group. Lateral group में मैं मैंने आपको बहुत शॉर्ट लिखा है, वैसे बहुत अच्छे से मैंने आपको बताना चाह रहा हूँ कि आप ज़्यादातर इसमें कवर हो सके आसानी से। लेटरल ग्रुप की बात करें तो इसमें सर्वाइकल एंड लुम्बोसैक्रल इनलार्जमेंट होते हैं। अब मैंने आपको इनलार्जमेंट के बारे में बताया था कि सर्वाइकल क्या होता है, लुम्बोसैक्रल क्या होता है। अगर हम बात करें सेंट्रल ग्रुप की, तो सेंट्रल ग्रुप में थ्री डेफिनेट न्यूक्लियाई होते हैं, बहुत important, phrenic nucleus, lumbosacral nucleus and the spinal nucleus of the accessory cranial nerve. Accessory number is eleventh, accessory cranial nerve. अच्छा, एक इंपॉर्टेंट बात है कि फ्रेनिक न्यूक्लियस जो होता है वो कहाँ से कहाँ तक होता है, तो फ्रेनिक न्यूक्लियस जो एक्सटेंड करता है C three to C five segment, and lumbosacral nucleus जो होता है वो L to the S three segment, and spinal जो होता है वो C one to the C five segments. हाँ, अगर हम बात करें मीडियल ग्रुप की, तो medial group sub divided into the ventromedial and dorsomedial parts. अगर हम बात करें cells group in the posterior grey column, posterior grey column की बात करें तो अरेंज होते हैं फोर लॉन्गिट्यूडनल कॉलम में, apex to the base. It's a more important substantia gelatinosa is also called of Rolando and nucleus proprius and nucleus dorsalis. Nucleus dorsalis also called Clarke's column and visceral afferent nucleus. अगर हम बात करें सबस्टेंशिया जिलेटिनोसा तो ये एक्सटेंड करता है throughout the and throughout, ये एक्सटेंड थ्रू आउट मतलब पूरे स्पाइनल जो पोस्टीरियर ग्रे कॉलम है पूरे में। न्यूक्लियस प्रोप्रियस की बात करें तो एक्सटेंड करता है whole length of to the spinal cord में। अगर हम बात करें न्यूक्लियस डोर्सालिस तो ये C eight to the L two L three segment में। अब विसरल अफरेंट न्यूक्लियस जो एक्सटेंड करता है वो T one to the L two segment and S two to S four segment.
अभी हमने बात की cells group of the anterior and posterior, इसके बाद करते हैं cells of group of the lateral grey column की। Lateral grey column is also called intermediate grey column. इसमें क्या करता है, ये टू न्यूक्लियाई का फॉर्मेशन करता है, form two nuclei, intermedio lateral and intermedio medial. Intermedio lateral जो होता है वो एक्सटेंड करता है T one to the L two segments में, एंड द इंटरमीडियो मीडियल जो वो करता है S to the S four segment में। अच्छा, बात करें white matter, grey matter is complete, and white matter की बात करें तो वाइट मैटर सराउंड करता है जो ग्रे मैटर होता है एस शेप्ड ग्रे मैटर को। तो क्या कहता है, ये जो वाइट मैटर है वो सराउंड करता है एस शेप्ड ग्रे मैटर को, and consist nerve fibres and myelinated nerve fibre, it's important consist. तो white matter is consist nerve fibres and myelinated nerve fibres divided into the three parts, it's also called column, posterior white column, lateral white column and anterior white column. Posterior white column जो बिटवीन होता है, पोस्टीरियर से मतलब पता चल रहा है कि posterior median septum and posterior horn, posterior median septum and posterior horn. Lateral white column जो बिटवीन होता है वो anterior and posterior horn, and anterior white column between the anterior median fissura and anterior horn. And in the last, each white column is made up of the tracts, either ascending या descending. Posterior white column is sensory, anterior column is motor. It's most, most important. Posterior white column is sensory and the anterior column is motor and the lateral column is the mixed. तो मैंने आज आपको बताया Spinal Cord के बारे में, मैंने आपको, आपको Spinal Cord के फंक्शन बताया, Spinal Cord के एक्सटर्नल स्ट्रक्चर बताया और इसके इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में बताया। और मैं आपको अगली भी वीडियो में Neuroanatomy के जितने भी टॉपिक हैं, जितना मैं अच्छे से बता सकता हूँ वो मैं आपको बताना, बताना चाहूँगा। और आज मेरी ये पहली वीडियो थी तो इसमें इतना धीरे धीरे सुधार हो जाएगा। दूसरा बात इसमें ये है, और इसके जो आगे टॉपिक हैं Spinal Cord के ट्रैक्ट्स के होते हैं, फिर इसके बेसल न्यूक्लियाई के होते हैं, डाइसेफ्लॉन के होते हैं, मोर एंड मोर मैं आपको अगली वीडियो डालता रहूँगा। Thank you दोस्तों।